खुश्मू हूँ, मैं फूल नहीं, जो मुर्चाओंगा, जब-जब मौसम भेराएगा, मैं आजाओंगा जोचितरा, जोज मौसम भेरा, मौसमी वेका भेरा, जो मतोले नहीं लड़ा एंखाओंगा हूँ जर? सब्सकर चकदा टाराइग सबस्स leverage समय इ И सबत ऌने याहर बार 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 अस्टार सब्सक्राइब आ जाला नार बार यृपरबर यृडर तो करते छो करताए करता तुझे लल दोगी दोगा भाणकुन हैेत पाणका जोगाण में आदकक art करिण बंगी जय अजात धिरेचर आड़ा़ ऑ對 कर दो किया दो ई। कर दो खुर बाराए्ट बाराए्ट ये रहा आलम पुर्गम का निशान यहां से चड़ाई शुरू होती है छोटी छोटी बस्तियों से गुजरते हुए मुसाफिर इस रह के आखरी कस्ब तक पहुंच जाता है ये कज़वा है शीरी ना आज से तकरीबन सौ साल पहले इबराहीमी नाम का एक दौलतमन खानदान अंग्रेजी हुकमदानों के डर्व से भाग कर शीरी ना में बस गया था उस वांदान के लोग अंग्रेजों के डर्व से नहां चुपे रहें और अपनी देर का नहां चुपाते रहें दिन्या के नजरों से चुपाते रहें लेकिन मैंने को कौन प्राज सकता है आफिर एक दिन सर्थार को पता चल ही गया और फिर उस वांग्रान का नाम निशान के लिए से निटा दिया गया लेकिन वो दौलत आज भी का शाना इबराहीमी के किसी कौने में दफने लेकिन इस बात का क्या सुबूत है कि इनक्षा सच्चा है और आप जो कह रहे हैं वो सही है इस अलाके में हमारी आतों से सभी बाकिप है हो सकता है आप भी हमारी कमजोरी से फाइदा उठाना चाह रहे हो क्या सुबूत है तुम्हारे पास तुम्हारे पास है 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 मैं इस वक्त मुश्किन हूँ मुझे सिर्फ इतना कहना है आप लोग उसे कि इस वक्त आप पनी मजबूरी को समझिए यह अमीरी और गरीबी का सवाल है मैंने अमीरी और गरीबी की बात नहीं कर रहा क्या मैं आज तक आप लोगों के साथ कंद्र शकंदा मिलाकर काम नहीं करता रहा क्या मैंने आपके साथ मिलकर हर भारी पत्थर को नहीं तोड़ा हाँ तोड़ा है लेकिन तुमने हर भारी पत्थर को इस लिए तोड़ा है कि हम लोगों को हर पत्थर के नीचे ने एक और पत्थर एक और पत्थर एक और पत्थर जाओ आपने घर जाह सम्मिय इनके और तुमारे हर ऐसान की में दुगनिके में दुगा तकरविन सब कुछ हो चुका है चंद रोज बाकी हैं खुदा की लिए इने समझाओ मीर साहब आपकी मुश्किल होगा क्योंकि आप तो मुठी खुल चुकी है ना अब आपकी हैसियत का मौल इनी पत्थरों से चुकाया जा सकता है आमेर इसी उम्मीद में उम्र गजार दी खजाना आज मिलता है कल मिलता है सारी हस्ती लुटा दी अपनी फकीर होकर वैठा हूँ आखरी सासे के नहाओ यह की बेटा है और इसके लिए भी कुछ नहीं कर सका मीर साब आपका बेटा खुनहार बापका बेटा है विलायत में डॉक्टरी पढ़ रहा है अपना रास्ता खुद ही ढूल लेगा मगर मैं तो नामराज जा रहा हूँ अब्दुकरीम नामीदी की बाते क्यों करते हो चाचा जान अल्लाह ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा मेरे जान से भी प्यारे बेटे अमान जिस वक्त ये ख़त तुमें मिलेगा मैं इस दुनिया में नहीं रहूँगा तुमें ये पढ़कर अफसोस होगा मुझमें अब हालास से लड़ने की ताखत नहीं रही सिल्वत की जिन्गी में गुजारने नहीं चाहता ख़जाने के तलाश में मेरी जिन्गी का एक बहुत बड़ा हिस्सा जाया हो गया लेकिन नजाने क्यों मुझे भी यकीन है कि खजना यहा है वागर मेरे पास ने रुप्या रहा है ने काम करने वाले किसी हालत में साथ देते पुएटे मेरी मौत की जिम्मेदारी सिर्फ मुझम है हो सके तो मुझे माफ कर देना तुम्हारा बदमसीब पाप पेटी मुझे तुमसे एक जरूरी बात करनी है इधर आओ यह है उस खजाने का नक्षा जो आमान के वालिद के पास था उसका राज उनके बाद मैं ही जानता था आज सर्फ हम दोनों जानते हैं तुम समझ रही हो मैं क्या कह रहा हूँ जी आपा आमेर एक बुरा और बद्वियत आदमी है नक्षे को हासिल करने के लिए हर जाइज नाजाइज सरकत करेगा तुम मेरा रास्ता क्यों रोक रहे हैं इसलिए के तुम मेरा रास्ता रोके हुए हो कौन सा रास्ता? वो नक्षा कहा है कौन सा राक्षा? अबदुलकरीम तुम मुझे जानते हो मैं किस तरह का आदमी हूँ सिरी तरह से नक्षा दे दो रास्ता छोड़ो बेकार बातों के लिए मेरे पास वक्त नहीं मैं तुम्हे दो दिन की महलत देता हूँ दो दिन के अंदर-अंदर वो नक्षा मुझे ना मिला न तो मैं तुम्हारे साथ वो सुलूक करूँगा कि कुछ दुश्मन के साथ में क्या करे चलो आमिर ये सब क्या हो रहा है तलाश कर रहा हूँ मेरी एक जुरूरी चीज़ खो गई भून रहा हूँ ये घर तुम्हारा नहीं है मिर्दा साथ का घर है उनके बेटे की अमानत है मगर तुम इस वक्त यह क्या कर रहे है यही सवाल मैं तुम से कर सकतां किये तुम इस वक्त क्या कर रहे हो ये कोई तुमार्षी जैदात तुमारे बाप की जैदात अगर बेगम कब से चुपा हुआ यहां कब से चुपा हुआ लू के पठ्थे तू क्या समझता हो बुड़ा बाप तुछ से शादी कला देगा बेगम की अरे पागल वो तुझे दामाद नहीं बनाएगा वो दामाद बनाएगा तो अमान को अबब क्या करें मैं कुछ नहीं समझा इश्क और महबत की बात होगी तो समझेगा है न देख नासर अगर तुने मेरे किसी मौामले में दखल दिया ना तो मैं तेरी हड्डियों का सुर्मा बना दूँगा समझाओ चल दफाओ अब अकल की बात करना से एक लड़की के लिए जान देने जा रहा है बेङवर तो नासर इसना में तेरा अबा से जा के चैनलों आख कर a नासर यह क्या पागल बन गया हूं यहक्ज़ नहीं कहता बेघम की आशकी का भूछ सॉआ रहे तरह सर्बल यही बात नहीं अबाद सच पूछन को कल रात जब आप बेगमर उसके बुड़े वालिद पर जल्म कर रहे थे किसी खजाने के नक्षे के लिए मुझे आपकी वो शकल नजर आई जिसका घ्याल कभी मेरे जहन में भी नहीं था कल रात मुझे अपना बाप सिंतान नहीं एक बैशी ताइंदा दिखाई पड़ा अब आपने मुझे नहीं हमेशा जल्म किये लकिन आपसे कभी नफरत नहीं कर सका कभी नफरत नहीं कर सका मैं तुझे जिज़े जिन्दगी की हर वो खुशी देना चाहता हूं जो मैंने नहीं देखी और वो खुशियां सिर्फ दॉलर से हासल होती है बेटे मुझे कुछ नहीं चाहिए सिर्वा एक बादे के आज के बाद आपस नक्षे का ख्याल तक अपने दिल में नहीं लाएंगे कसम उठाईए नहीं तो आपको मेरी लाश उठानी पड़ेगी अगर तेरी यही मर्जी है तो मैं तुझे अपनी जबान देता हूँ के आज के बाद कभी नक्षे या ख्याने का नाम भी नहीं लूँगा लेकिन तुझे भी एक वादा करना पड़ेगा तू बेगम का नाम कभी नहीं लेगा अगर यह पिले बास की बादा थे बेड़ी बेटी अमान का खत आया था आया था अबा उन्हें लिखा है उनके पढ़ने का आखिरी साल है फिर उन पुरी डॉक्टर बन जाएंगे यहाँ आने के बारे में क्या लिखा था साल खतम होते ही साल खतम होते ही दोही मीमें तु रह गए है तुम सब यहां क्यों बैटा हो लड़की अकेली थी इसलिए यहां बैटे है बेगम इस तरह बीमार के सिराने बैटने से कोई बीमार ठीक थोड़ी हो जाता है जाओ बार जाके बैटो जाओ अब्दिलकरीम तुम जा रहे हो वो नक्षा मुझे देदो क्योंके जहां तुम जा रहे हो माँ तुम्हे उसकी जुरूरत नहीं पड़ेगी मैं कुछ नहीं जानता दुबाओ जाओ मैं कहता हूँ अब्दिलकरीम अपना नहीं तो लड़की के खायल करो तुम्हारे जाने के बाद वो अकेली हो जाएगी तो नक्षा मुझे देदो मैं बादा करता हूँ खाजाना मिलते ही एक हिसा उसे में देदूँगा नहीं देदो नक्षा मुझे लादेदो नहीं ओपड़की के खायल करता हूँ आत्को वो यद्दिलकर करते हूँ यद्दिलकर के अच्षा है है यूजर की खिदमत में बना हाथ है मुझे टैक्सी चाहिए मिलेगी वल्ला मिलेगी क्या सरकार मिल गाई समझे सामान हार उस ही है लाइए आप यही खेरिये मैं भी गाड़ी घुमा कर लाता हूँ हुजूर को जाना कहा है शटी ना तक तक शटा हो माफ कीजिये टैक्सी नहीं जाएगी हुजूर को शीरी में जाना है यहां क्या गाम हो सकता है तुमने पूछा नहीं मैं क्यों पूछू ले जाना हो तो पूछू अरे भाई एक सो चौदा माईल की चड़ाई चड़के जाना और उसके बाद खतरनाक रास्तों से लोटकर वापस आना अल्ला तो वहां अरे नाम को अल्ला का लेता है फिर भी अपने आपको अकेला बोलते हैं यार मेरा यार लोग इस दुनिया में ना तो कोई अकेला आते हैं ना कोई अकेला जाते हैं मालिक हार आदमी के साथ होते हैं जिस दिन मालिक साथ चोड़ता है ना ओस दिन आदमी लाखों का बीड़के अंदर के शीरीना से वापस भी आउंगा पूचा था मैं भी कितना उलुका पच्था हूं ये तो पूछना भूली गया मैं अगर तुम एक कदम भी आगे लिया न हम पाक परवर्दिगार का कसम तुमारा मक्बरा उदर ही बनाएगा लेकिन उस्ताथ हूं मैं अराम ज्यादा जाना नहीं इलना नहीं बिल्कूर वह इसलिए जमाली बच्चा तुम अपना चानस गवादिये अभी हमारे लंबरे अभी हम बाबु साइब के पास जाएगा बाबु से पूचे का बाबु से आ शन जाओंगा ओंसकता शीरिने theories दो चार दिन का बादर्व वापस भी आंगा घृति LAUGH जाना पूंदेश खेल काम इना भीकिराया वसूर्परन जाम ऐवस्या यह जनाे का मनीने किराया कि आndवशंश कि तुमको कल्च से कमिस पहनने का कोई जरूरत ने पड़ेगा सालेकुब आलेकम सलाम सरकारी सार्ट कछला आया हुए अब अगर मुझे शरीना ले जा सकते हैं तो हां गई है किराया आप आने जाने का किराया मुझे से अभी ले लीजिए लेकिन मुझे सिर्फ शरीना जाना है दो यू अंडर्स्टेंड आप ऐसे बेवकुव मीता मेरा मुझ के देख रहे हैं आप जबन घर में जो गया हैं क्या यह क्या है इसको अंग्रेजी में रुमाल बोलते हैं मैं क्या करूं इसका इस रुमाल के साथ अपने मुलकों पर जो जाग लगा है उसको पहुंच डालो और उसके बाद आमको बताओ कि अभी तुम पिर बात करने वाला है या अभी आमको काटने के लिए बागेगा आम सारी यह मांक नहीं वो तोड़ा जाग उदर है क्या है कि अभी इतनी सारी लोग यह ताहे वाले टैक्सी वाले सभा कर इतना कुछ बोल गए कि मिना दिमाग बिखुल से करा गया है आप मुझे शिरीना आम लेके जाएगा आपको आम आपके साथ शिरीना जाएगा साम अलेकुम, हमारा नाम है मुझेमा उमर खान , वैसे उमरखान नाम है लेकिन इदर का सब च्ष्रिक कभूतर लोगे न Suppose unique क्पार्ट शिरिणा कंदर 2 चार दिन रहंगा सथ दिन वारह दिन रहुंगा को लिए की इन ने नहीं है उसके बाद Um já Panaak start start इधर वापसई गा अलम पॉर्क आ आपको मैं दो दिन में वापस नहीं आउंगा मैं शायद कल वापस आजाओं यह सब्सक्राइब आने आपको मेरे आने ही या ना आने सकती हो उचिए आप शिरीना ले जाईए प्लीव तो शिरीना जाने, आप अपना टींट पड़ा आपना सर के उपर रखो, वो सामने कुला सड़क देखता है न टेड़ा मेड़ा, वो शिरीनी का सड़के, उसको उपर पैदल पैदल चला जाओ, इंशालला मौसम बदलने तक तुम शिरीना पहुच जाएगा, हुदर अंगू सब्सक्राइब करते हैं, हमारे उस्ताद हम से कहते थे, कि पठान बेहत मेमान नवाज होते हैं, बेहत बहाद होते हैं, अरे, मिस्टर अजब, बेतर होगा कि ये खान अपने नाम से अलग कर लो, हाँ, यू बेटर जस्ट रिमूव इड़ा, जस्कॉल और से अजब, होगे, तुम क्या बोला, जो सच है, वही, तुम्हारा बोलने का मतलब है कि हम पठान नहीं है, हाँ, हम वसे डिलोग तो पठानों का सा है, लेकिन, लेकिन, ओ बाई साब, पाक परवर्दिकार का कसम, ये पूरा इलाके का अंदर, हम से ज्यादे असली नसल का पठान को है, हाँ, हाँ, आच्छा तुम को देखना है, ए जमाली, हो बद्रुदीन, हो सब इदर आओ, लुका पठा, इदर ख़ड़ा हो जाओ, खंजीर का अउलाद, हो जमाली, तुम हमको बताओ, तुम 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 को बताओ, हम असली बतान है कि नहीं है, बाबु साइब क को बताओ, हमारा खांदान का लंबा नाक का उपर, इस अंग्रेज बाबु का चेड़े मेरा उंगली उटके है, हो खुदाया पाका, कमान, मिस्टर राजब, खुदा तो जवाब देने से रहा, आपस की बात है, समझने में, या अल्ला मिया, हमको कैसा दिन दिकाया मॉला, हमारा खांदान का इज़त मित्टी में मिला दिये, हम अतली पतान है, हमारा माबाप का इज़त को पर जो दाग लगे, वो क्या आजब खान का खूल से धूलेगा, पेट्रों से साफ हो जाए शायद, के अगर आप मुझे अपनी गारी में बिठाकर शिरिना ले जाएं, तो आप महमान नवास कहलाएंगे, और तब आप अपने नाम के साथ खान दोबारा जोड़ सकते हैं, और मुझे भी बहुत खुशी होगी कहते हुए, हलो अजब खान, हम तुमको शिरिना नहीं लेखे जाएगा बायजान, हम उस मादर फुलोस गाड़ी में तुमको नहीं बिठागा, अपने कंदे को पर बिठाएगा, हम तुमको काबूल ले जाएगा, कंदाल ले जाएगा, तुम यासे हिलना मत, तुमें तर बैटना, हम अभी आता है, हाएगागाग। वाबसार तुम इस किताब के अंदर क्या पड़ते हैं। क्या पड़ते हैं तुम। हाँ, किताब। ओ कानी। उसके अंदर वह रहरा ज्ञाड़े। काला काला आसमाने। बड़ो बड़ा पाड़े। यह? प्लूसकता है। आचा अचा। उसमें कैसे हो सकता है उसके एंदर तु सफ़ेद को पर काला कीडा मकोड़ा लोग चलते हैं वो सकता है काला रंग मुझे पसंद हो ने खान, चटान है चटान का अक्टुक्ड़ा है, चटान का बच्चा है है कि फ Ai उसके अंदर देखो लिक prend дов말 चाणले को बार किताब कर ददêsक्ये हृप अमड़क है तो इस में तो किसी को अधिकन लेकिया म्हांद करने के लिए इसाब आमको कुद करना पड़ेगा तुम को हुआ हमको खुद के आपको होना चाहिए था कि इधर का रास्ता बंद होगा नहीं मालु मैं को तुम उस गारी से निकल जाओ दूसरी तरफ जाओ उदर जाके कुर्सी डाल के बैटो साब वो खुदा याँ वो यार तुम अमरे पीछे आके वावा करने के तुमको तुमको 10,000 फूट तो होगा नहीं होगा 20,000 फूट होगा अच्छा I wouldn't like to fall down there क्या बुल कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ करूना कुछ नहीं बुल्डोजर पकरने नहीं मिलेगा कुछ नहीं है यह चटान हटाने के लिए बुल कौन हम अच्छा हम अच्छा कोई रास्ता निकालता है तुम हमारा रास्ता चोड़ो यहां से दफा दफान हो जाओ तुम किताब पढ़ो किताब और उसके अंदर बुल ढूंड़ो बुल्डोजर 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 अभी क्या करेगा बायजार इसका इदर जाएगा तो गिरेगा उदर जाएगा तो तक्राएगा कुछ करता है करता है हुआ हुआ है झाले हुआ है पुझ हुआ हुआ है? कि या पाक परवर्दिगार यह किस अंदा का आपने बंदूख दे दिये तुम ओंदा ओए गारी यहाथी नहीं है यह देखो यह पत्रा इसको पर पत्रा और तुमको बंदूख चलाने का इतना शोका उनलुक अपटा लुपा क्या तुम सिकार पे को ने जाता आ अगर उसके पास दूसरी गोली हुई तो अगर उसका पास दूसरी गोली वड़ा तो हम वो गोली उसकी डूल यूद्या नहीं है वार आओ, हमको मालूम पढ़ना चाहिए, तुम कौन है? वार आओ, वार आओ! वार तो गोली चलाता है तुम, पर तुम अंदर करो उसको मुझे समझाने को ना उसे? भाईसा, आप गोली मत चलाइए! वार आओ, अगया! अगया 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 तुम अगया करदाने की तलाश में आड़ हो तो वापस चले जाओ तुम्हारी वैद्धरी इसी वे है कि तुम गाउ जाने के बज़े आलमपुल की तरफ अपनी गाडी का मूँ मोड़ लो नहीं तो हमारी इस पहली मुझात कोgeneration की समझ लेना आप क्या करेंगा अब टायर बदलेगा शिरीना जाएगा और क्या करेंगे अब हेतार गोली चलेगा खजाने के तलाश करेगा अब हेताए तुमको रहना है तुम दो-चार बरस रहे जाओ बाजन, हमारा अमजबपन इसलिए है क्योंकि हम बहुत अजीब आदमी है क्यों, क्यों शराफ़त है तुम लोगों को शर्म नहीं आती है को अरत को तंकरते हुए आखर उसमें क्या भीगा रहा है तुम्हारा हमक...! अबशाब आपको मालमेन्वें काशाने इब्रायमी कीदर है कार Tapi कार आपार शारे शेग कोईनान कारखनंना उसमेद लोगो हीज है जिन आपको शॉल डॉले खिरना स्यम्हारा कारोटार जeश्चैन हुदैनि विलवर्फारणी वाठी बिलति है कारखाना किदेरे चलो आगे चलो कि रूंते हैं आचलो यह मत समझा मुझे कुछ मालूम नहीं मैंने खुद अपनी आखों से बखरी को इस तरफ आते हुए देखा है बताओ किस के पास है मेरी बखरी मुझे जवान सब एक ही रंग में रंगी है मुझे दाथ ना पेट में आंत यहां बैठे दिल लगी कर रहे हो और घर में जो तुम्हारी बीवियां बैठी है उनका क्या होगा कौन नजाग करेगा उनके साथ किराए के आदमें बुलाओगे क्या उनके लिए और यह जवान त तो है बेगम बीवी नहीं है तुझे बीवी की क्या ज़रूरत है तु तो कोई अच्छा सा लड़का ढूंद के मुझे बता दे मैं तेरे हाथ पीले करवा दूंगे क्या तेवर ए भैसे शकल देखी है आईने में एक जहांपड रखती है न तो आने वाली सारी अवलाद बगएर दाथ के पैदा होगी मैं कहता हूँ छोड़ दे बकरी को नहीं तो मुझे से बरह कोई लिए होगा अब पता चल गया तुम में से कोई भी अपने बाप की आउलाद नहीं मैं इस गाव में नया हूँ मेरा नाम अमान है अगर मुझे कुछ हो गया तो आमान के आते ही ये नक्षा उसके हावाले कर देना इंकार मत कीजेगा आप वैसे ही बहुत बीट चुकी है घर पहुंचते पहुंचते आप बिल्कुल तरबतर हो जाएंगी प्लीज बंदी तस्लीम अर्ज करती है आपके आने की खबर वस्ती में खुश्बू की तरा फैल गई है काशा नाए ब्रहमी में खदम रंजा फर्माने से पहले अगर हजूर बंदी के गरीब खाने पर तश्रीफ लाएं तो बंदी के लिए बाइस से फख्र होगा प्रृप है यसीपन वह खुदाया पाका वारिश में आपका बारिश में वह भीकता है अजब खान के दिल में आपके वास्ते बहुत जगाए आओ आओ उतक्ष्ट्रीया है इसमाल के फिर आप आगे बेजुन लोग आउश ऐसे अजब। आप आगे बैठ जो आजी सेब ओ खुदाया पाका खुदाया पाका आप तो सम्झा था कि रेतीन टांक गाओं के अंदर किसी को मालूम नहीं पड़ेगा बाइजान लेकर देख वाला मैंने सुन लिया हमारा हा खातुन आपका नाम क्या है नाचीज को सहबजादी इनार कली कहते है माशाआलला माशाआलला यही नाम हो सकता था आपके लिए दूसरा नाम को मौदू नहीं है मिम साब आप आगे जाएगा की पीछी जाएगा पीछे चलो आप आपका मेरे लिज़ रुकोः ने बारिश है भाई टंडर टंडर बारिश आज जौ कुरबाद जौ ओ दोस जा जा कि वह दरवाद कोई बहुर बहुर शुक्रिया खान का ओ शुक्रिया कि इस बात का अमारा जान मेरा जननत का फरिष्टा वो देखो खुदा का शान बारिज भी बंद हो गया आपने हमारा गाड़ी का अंदर इस नाचीज गाड़ी का अंदर बैठ कर आपने जो तश्रीफ टेका है ना उसके लिए बहुत शुक्रिया अच्छे तो बादा रहा कल रात का खाना आप हमारे याँ खाएंगे वो कुर्बान जाओं अम अपना आखो के बलकों पर चल के आएगा और आप हज़ूर जी नहीं मैं जरा आप बाबुसेब अमारा बाबुसेब तो लाँ उचे सुनते है वो भी आएगा वो अपना कड़ों पर चल के आएगा अपनाडर चल जाओ कुरबान जाओ झाओ तो रृत ते लिठ ले लगजाएगा घल ख्राब हो जाएगा देखू लाग याणा सरदी वख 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 वर अपने तश्रीफ द्या समवालना वई वई सौरा अलेकम वह खुदा दिर खसिज दे वक्त आला मदद फान मेरी तरफ से ये दावत कबूल करने की इजाज़त आपको किस ने ली एक तो आप उस उस औरत को छोड़ने के लिए इतनी दूर यहां तक आए और फिर उसके बात वहां ओ बाई जन यह बैटे बैटे तुमको मिर्ची किस बात के लगे किस लिए कि इस गाड़ी का किराया मेंने दिया है और ये बहीं जाएगी ज़िख मैं कहूंगा आ अच्छा चैचा बाइजान तुम्हे इस गाड़ी का किराया दिये हैं तुम अजब खान का मर्जी को नहीं खरीद हैं ओ खुदाया पाका दाओ गोरा अल्लभ पाक दाओ गोरा ये रुसकेपल का उलाद पैदा हो क्या हमआर वास पैजन ये रहा तुमारा बागसर का उलाद ये समालो हमारा गाड़ी से नीचे उत्रो अपना उकका भी बार निकल के पिओ आइस याप बिट जो खुदा का शुकर करो क्या हम तुमको इदा तक लेकर आया दूसरा आदमी होता ना दौसका उलाद तुमको सोड़क का बीच में चोड़ देता हूँ उत्रो दो देखता क्या है हमको बिट-बिट क्या देखता है वाँ गाड़ी का किराय दिया तह उसका उलाद वाँ वह रही से पेसे वाला पेसे वाला है ओ चलो गाड़ी का बच्चा चलो यह पेसे वाला लोग के साथ ने बेटने का चलो एम дер मैं? तरिक तरिकेऊ माड़ी का आ है अनके के देखता गांट नेसिए आढ़ी का डिकीका कले मोर्स नें नेके तरिकमासर रड़ी का रहको देंए रगो यह पर धम ऐसे शाए हो साथोने के ने थेड़ी झाल झाल, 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 झाल क्यों ओ खुदा ये पाकः जलतु जलाल तू आय है दोला को ठालतू ये क्या है बाई ओ भाई जाल और बाप की लिखाई अच्छा क्या लिके पड़ो शेर लिखा है शेर लिका है वाँ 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 क्या शेर लिके ज़रा पड़के सुनाओ हमको ज़रा सुनाओ हया नहीं है जमाने की नजर में बाकी हया नहीं है जमाने का नजर में बाकी वाँ वाँ आगे पड़ो कि पुदा करे जवानी तेरी रहे बेदा ऊधा कजु Ben तो ये मेरे बाप का खद है तुम्हारी इनसे जानना मेचानक तुमकिस सीबत पर रो रहे ह। जुरूरी तो डें कि इसी कि जान पैचान आगा तो कुई रोएगा हम तो एक बाप का प्यार समझ सकता हो वो तुमसे कितना प्यार किया जब वो लिका खुदा जवानी बेदाग रेना चाहिए और खुदा पाका तुम कैसा अदमी यार तुमको दुख के अंदर आशु नहीं आता है खुशी के अंदर तुम आसता नहीं तुम एदम तंडा अदमी यार थेगा मैं यह कुछ नहींए तुमको मालूं नहीं होगी सब्सक्राइब दॉज तुमको मालूं नहीं होगी तुमने पासिके मैं फास्चेह टान हीत देखो, इतनी रात गाये, I'm telling you बार बारिश बहुत है, हम कज सुबा वापस जाओंगा कर दवाइ, कर अक्षाय राई, हम जार्राल सूँ बनली बतु कि कहा अजा है। आपके वालिद में मरने से पहले एक जिमेदारी मेरे अबबा को सौपी थी एक अमानत जिसे आप तक पहुंचाना था लेकिन शायद ये फर्जदा करना मेरी किस्मत में था ऐसी कुन सी अमानत हो सकती है जिसके बारे में मेरे अबबा ने मुझे अपने खतों में भी नहीं लिखा काश यहंग उनसे पूछ सकते तुम सब गाओ काटा कटा नौजवान लोगे मैसा मैनत करो मैनत आजकल के जमाने में डाए रुप्या मजदूरी किसको मिलता दुनिया का अंदर देखो तुम मैनत इमानदरी से काम करो क्योंकि परवर्दिगार काम चोरों से नफ्रत करता है समझा और अगर तुम अपना क काम अची तरह नहीं करेगा हम तुम्हारा टांग तोरके तुम्हारा मूं का अंदर टोस देगा समझा अभी मांदरी से काम करने का फैसलर करो मौकि का फायदा उठाओ बाबु सेब के पास अपना नाम लिखाओ और दफ़ा हो जाओ टू बाइटू चलो नहीं तो कल से सब अपना नाम दो अपना नाम तो तुमको मालूम नहीं है यार गुलाम जाग्लाल अज़ो खान तुम्हारी भी कोई बात समझ में नहीं आती कल तक तु यही समझ में नहीं आ रहा था कि यहां होगा क्या और आज तुमने सौ आद्मियों की भीड़ी कट्टी कर दी यह सब तुम करते कैसे हो जबाशीरी मुल्क गीरी अगर आदमी अपना जबान मीटे रखेगा सारा मुल्क को फता करेगा हम को यह सब करने के लिए बड़ा-बड़ा किताब नहीं पढ़ना पड़ते हैं हम भूपू और अपना तू तुम्हें से काम करते हैं ओ खजाने का उलाद ओ खजाने का उलाद तो हमें उसकी इतिला मिलनी चाहिए जी सर्दार तशरीफ रखिये आदा बर्द है आदा बर्द है वो आए हमारे घर में खुदा की कुद्रत है कभी हम उने कभी अपने अपने तुम्हें आख वो गिर गया ता माद दे दिया थोड़ा ज़्याद हो गये मौजज महमानों की खिदमत में एक ठूमरी पेश करती हूं समाते हैं झाल ज़्याद में तुम्हें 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 को बोला था रात में मत भी गो तुम्हारा गला खराब होगे तुम इजर आओ आराम से बेटो गाना आम गाएगा तुम्हें तुम्हें सुम्हें अकुर्बंचों बेटो जाने मन जानाने मन तासरा कुल बाद शम्हें जाने मन जानाने मन तासरा कुल बाद शम्हें वक्त है दोरान मेरा वक्त का अपना चलन अर जवानी लेके आती है बुरा बाद शम्हें जाने मन जानाने मन तासरा कुल बाद शम्हें गुमता रहता है बैया चलता रहता है बशन मा की बाहों से जमी की रोद तक सारा सपन बर खाबर से दर्मी जाए सावन सुके सर भी आए मौसमों के जान में जक्रा हुआ है हर चलन जान मन जान मन जान मन जान मन आसरा कुल बाद शम्हें जिन्दगी कहते हैं जिसको दिल रुबा माशुक है ये कभी फूलों की बाली ये कभी बंदूक है हसना रोना मेरे प्यादे हैं जिन्दगी के दो नजारें इन्नजारो ही सरोशन है जहां का बाद शम्हें जान मन जान मन जान मन जान मन जान मन आसरा कुल बाद शम्हें जान मन करें की है अबशेप लगता हम लेको भूका सोना पड़ेगा ये गुले बकावली तो जहभाणी के नेंच सोगया उटो बहुत काम करना चलो कान का कुदाई का सामान नहीं मिलेगा कि अब बात के न मारत वाला देखो कम असकम तुम कितना पैसा खर्च करने को तैयारे सुबा हिसाब लगा के बताओंगा ठीक है तुम सुबा हिसाब लगा के बताओ फिर हम सुबा मिर्जापूर चला जाओंगा मिर्जापूर क्यों जाओगे मिर्जापूर नहीं जाएगा तो क्या ये तीन टांग का गाउं के अंदर तुमको खुदाई का सबसामन मिल जाएगा ठीक है तुम जाओ मिर्जापूर जाओंगा मिर्जापूर तो हम सुबह जाओंगा अभी हम अपना बुल बुल जान को मिलने के वासे जाएगा क्या हम तुम्हारा दिमाग खराब है ये कोई वक्त है कि जीके घर जाने का ओ बैजान ये तो असली वक्त है लोगो के घर पर जाने का देखो हमको जाकर उसके साथ एक तरफ चांद होगा दूसरी तरफ सूरज रजने न चाहिए कमान खान बहुत बहुत आदमी हो वह इसमें बेहुत की क्या बात है यार तुम इदर सो और खाब देखो चांद सूरज का आम चांद सूरज से केलने जाता हूँ अब भी ऐसा महसूस होता है कि हजूर नवाब साहब की नजरे अनायत मुझ पर और हमको अलग कसम ऐसा लगता है जैसे अभी थोड़े दिर के अंदर नवाब साहब जो है न यह अपना हुका यह आज से पेकेगा और फोटो फ्रेम ऐसे थोड़ेगा और उचल के चलांग मा कि इदर हमारा सामने करा हो जाएगा हमको अपना सीने से लगाएगा और हमको बोलेगा अजब खान हमारा जान हमारा प्यारा पतान हम तुम्हारा शुकर गुजारे कि तुमने हमारा दिल का बुलबल को अपने दिल के अंदर केड कर दिया है और हम उसको बोलेगा नवाब पटान का जान, हम तुम्हारा हु का किसम का के बोलते हैं, हम तुम्हारा बुल-बुल का खायल रखेगा और उसको रोज दाना भी किलाएगा बहुत शरीर है आप खान साहिब, बिलकुल उन्ही की तरह, देखे आपके शकल भी उनसे कितनी मिलती है बात शकल का नहीं हमारा जान, बात दिल का है दिल का उनका दिल भी बहुत बड़ा था खान साहिब तुम सुना नहीं, दुनिया में जो सबसे बड़ा होता है ना, दिल, वो पटान लोगको पास होता है वो मुझसे शादी करना चाहते थे लेकिन किसमत में मेरा साथ नहीं दिया उनकी आँखों में कोई और हसीना बस गई नवाब साथ का आँख भी बढ़ा था यहां पर मैं उनके साथ गर्मियां गुजारने आया करती थी और सर्दी किदर घटाओं में कोई भूली कहानी याद आती है नया मौसन जब आता है पुरानी याद आती है जबानी तकलाए ना गहानी ही सही लेकिन हमें तो वो बलाए ना गहानी याद आती है बड़ा मसा पाया लेलाई में के जूट गई जूड़ी पलाई में बड़ा मसा पाया लेलाई में के जूट गई जूड़ी पलाई में चात्माधी जीती जबाई में के जूट गई जूड़ी पलाई में शर्पत से मीछे दराई से कड़वे शर्पत से मीछे दराई से कड़वे खाए वही खाए मन को खाए वही खाए मन को पाने जो मेरी वो तनमने अपने ऐसे छुपाओ सजन को जैसे छुपाओ सजन को जैसे जैसे पानी शुराही में के तुट गई चूड़ी खलाई में आपड़ा मसमाया लडाई में के तूट गई चूड़ी खलाई में हां आप जैसे उचनके तुपाँ सद्वा के खलाई आपड़ी कारही में में माधो बढ़ी खलाई में यही खलाई में को यही खलाई में कर अज़ खलाई में माह Спेह छनमा भेरे संगट की रहना निराले खेहदे न पिंदिया ना कजडा, न जजडा हो गई रही चादी की वाली हात दूआ दूआ को तुट दूआ पूया लेलाई मैं सरकार का इशारा समझती है सरकार कहने चाहते हैं कि उन्हें आज के फूलों के खुश्बू कल के फूलों से जएदा पसंद है हाँ लिए बाखुदा हम तुमाई साथ नाइच्छाफी नहीं करेंगे अमारा महल आस्मान महल जो तुम्हे बहुत ज़्यादा पसंद था जहां हम सरकार के साथ गर्मिया गुजारा करते थे हाँ बुवी वह मैन हमने तुम्हेरे नाम कर दिया जहें नसीब इसलिए वो दौस नवाब का बच्चा इसके साथ शादी नहीं किये जो वरत मरत से पहले सो जाएगा उसके साथ कौन मरत शादी करेगा बहुत बहुत महरबानी बुलबुल जान अमरे दिल का अमरे मौबबत का तुम बिलकुल पेपसा बना दिये बाई चलो अल्ला तुमको जन्नत बख्षे सो जाओ असलाम अलेकूम खान ये लो ये कितना पैसा है एक हजार वह आमको सो में बताओ ना यार दस सो दस सो आच्छा ठीक है भाई अखान ये रुपिया मेरे लिए बहुत एहमित रखता है इसका एक एक पैसा समभाल के खर्च करना ओ तुम बिलकुल फिकर मत करो तुमारा पैसा अमारा पैसा नहीं बिलकुल नहीं मेरा पैसा मेरा पैसा टीक है क्या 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 लाना है वो सब याद है आपको आमको दूद पीता बच्चा समझते है तुम तो वापसी कब तक होगी सब्सक्राइब आम इंशाललह इडिक पहले आजैको वापस आशा है अजाचा अपश्चा समस्छा फैस कुदा का दो कि आख कर दो अच्रा वापन करता के लिए नहीं माफी चाहते हूं वो बूल कुर्मान जाओं वो तो जवानी का नीम था आप तश्रीव कहा ले जा रहे हैं आम जाता है मिर्जपूर वो क्या है कान के खुदाय के लिए हमको थोड़ा सामान खरीदने है आप मेरे लिए क्या लाएंगे तुमारे लिए ओ खुदाय पाका अजब खान क्या उल्लू का पटै तुम भी वो दरसल आम तुश जाता है शे आखी केज कर हाथ में दे लेगा उसको उदर से हम लेका आएगा एक जोड़ा ऐसा जोड़ा खुदा किसम एक तरफ इदर सूरज होगा दूसर तरफ इदर चान दोगा लीजे हजूर ये अंगूठी आप अपने हाथ से मेरी उंगली में पेनाए ये मैंने इसी दिन के कि आए चला गया और ला ये आप अपना हाथ दीजे हो हो जरस हमाला कुर बन जाओ हो चोट है और हमारा उंगली बूत मुक्त है आहा बस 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 बश ओ गया कुर बन जाओ इसको ऐसे रहंदो क्या ही यह ऐसे रहेगा आमको छुबेगा, आमको छुबेगा, आमको तुम्हारा भोत याद आएगा अच्छा अब हम जाओ, यह तुम्हारा चत्री है खुदा आफीज, खुदा आफीज, और दूप में ज्यादा मत गुमना, तुम्हारा रंग काला हो जाएगा असलाव अलेकूम असलाव जाएगा असलावा कालते टोंगा काला किवा टार्ग रड़ते यार्ग और्गा स्वाल। अभी हम तुमको थोड़ा देर और चलाता है तुम्हारे इच्छी लेना बाप के साथ उड़ जाता है इसकर के उल्लू का पठा हाई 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 तुम्हार समझ में आता क्यों ने उल्लू का पठा हम अपना मंजिल के एकदम करीब पहुच गया था तोड़ा रस्त बागी था तुम हमारा साथ छोड़ दिया चने के अभी हम क्या करेगा उल्लू का पठाट हाट हाट ठीके तुम जाना मत अमें भी आता है अभी आता है अभी हम आदी रात को जाएगा तुम्हारे लिए कुवा को देगा पानी लेकि आएगा तुम्हारा बापका इदर नल लगाए तंकी तुम्हारा दादा दौसका है ये सब तुम्हारे वाट हाई हाई ये लो आते बाहर निकल पड़ेंगी साले इतना मधस बुल बुल जान तुम्हारे पास आकर नहीं हसेंगे तो कहां हसेंगे आज तो तुम्हारे हाथ से शराब का च्छा लगता वाच जाम हो जाए अरे जाम भी मिल जाएगा बेहन के भाई तुम किसको वास्ते नाराज होता है सुनो वह लोग जैसा सवाल किया हुआ वैसा हम जवाब दिया है आम इस शहर में अजनबी आदमी बार हमारा गाड़ी खराब हो गया आमको गाड़ी में डालने के लिए तोड़ा पानी मंगता था आप पानी हम ऐसे नहीं लेगा आम पैसा देगा पैसा आँ अरे अजीब लोग हो तुम लोग विचारा शहर में नया नया आया है क्या सोचेगा अपने दिल में के इस चेका के लोग बड़े बतमीज और बद इखलाख है खान तुम इननों की बातों का बुरा मत मानना हम थोड़ा सा पानी लेने के वास्ते आया क्योंकि हमारा गारी गरम हो गया है अरे खान बुलबुल जान तो खातर कर रही है और तुम पानी के चक्कर में हो गारी को गरम रहने तो तुम ठंडे हो जाओ अब आ उन्नों के अठे बुलबुल जान की खातर से आदमी ठंदा नहीं गरम होता है सेयूर, सेयूर, नहीं पारी ओंदा नहीं, सेयूर, सेयूर । यह जो मुझा उन्स वेजू जरा हम्रे भी तो सुनते जाओ बबॉवा अरै सुनाrow बॉलबॉल जाओ आके जाओना कशनदे 또 का ऐसा पाणि उन बावरश की ठन के जवानि मूरिज जरीया का ऐसा पानी का के जाई हाक नंप तह़िए लेहरिया आ के आके जयो नव आके जयो न प्यार एद जरीया के पानि लजाए जरीया के कावन की बदली साओ कावन की बदली सा लहराए जोबन लहराए जोबन लहराए जोबन कावन की बदली सा लहराए जोबन आजा भी मादू के तेरा भी कनमन भारी जागर ना अपारी जागर ना तम लेका मेरी आते अनिले जागर नगरी आते कावन कैड़ कि लागरी जागरी आते कि वागर की तेरे जागरा कि कि वागर के लेका लागर के आते जरने थी बर्सु जरने थी बर्सु जरने थी बर्सु जरने थी बर्सु तेरी चाक पीने का बर्सु में निक जाती हूं पानी उन्गरिया थी पानी जाओ तो री खंगरिया थी गर्वाल्ष तो मोरी गहर्ण पानी सलावरे के चल के जवानी जाiera नम नहेते लेहरे चे आके गयो ना, हाके गयो ना, चाए आज़री आनिल ग़्या को मोरी गहर्ण जाए अनुआ sma वाज पूलबुलजान आज अग सवील अर्सका बात किसी ने आजव खानको इतना खुश किये हम तुमको मालो माल कर देगा मालो माल कर देगा रहे हम तुमको यहेलो हाह पस एक रुपया हाँ हाँ हो यह ऐसे एक रुपे का नोट नहीं है बाई यह बरकत वाला नोट है बरकत वाला जिदर तुम्हारा बाकी का नोट रख्या है ना उदर लिजा के इस नोट को रख दो चका चक नोट पैदा हो जाएगा शब बखेर स्लाव अलेकूम अरे चो नाम बड़े और दर्शन खोटे निकाला तो इतना अपड़ा नोटों का बंडल था मकर दिया क्या है देखो चपंचुरी कदर नोट का नहीं होते कदर उस जजबिक होता है जिसके साथ नोट दिया जाता है तुम इस नोट का कदर करो उसके बाद इस नोट का रंग रंग तो मैं तुम्हारा देख रही हूँ छाट जी डाड़ी लगा कर अंदर चेले आये अरे इतनी लंबी चोड़ी छाती अरे बैल का बैल आदमी मालूम होता था के अंदर लोहे का दिल है मगर निकला चुहे का पैसे देने के नाम पे बिलके अंदर घुज गया चोड़ी देखो चपंचुरी ये सब बाते अरत का मुझ से सुनने काम को आदत नहीं समझा एह सुनने के आदत नहीं बहुत शरमदार हो तो गाना सुने बगर उठके चले क्यों नहीं गये भाई छेला पट्याला वाले के रिकार्ड नहीं बज रही थी बुल-बुल जान क कोई मुनिसिपालिटी का माल है कि फुकट का दिदार करने वाले दाड़ी हिलाते वे चले आए अगर पहले मालूम होता कि सूथखोर पठानों से भी दो जूते आगे हैं तो गुद्दी में हाठ डालकर बाहार निकलवा देती और स्कूर्फोरिट के साथ हम को ज्यात्ती ने करना चाहिए मगर तुन नभी हमारे साथ जयात्ती किये है तुमने आमको गाली दिया है हमको नहीं हमारा बाप को भी गाली दिया है तुमने हमको सूथ खोर पतान बोला है हम सूथ खोर पतान नहीं है हम काम करके अपने मेनफ से कमाते है अभी तुम हमको अपने दिल से एक इफ़ा बोलो कि तुम हमको माफ कर दिया है नहीं बोलेगा ठीक है मत बोलो, खुदा भी ऐसा पटान लोग का सून लेता है, हम इधर ही बैटेगा जब तक तक तुम हमको माप नहीं करेगा, बैसे हमको सूने करें कुछ जगह तो मंगते हैं, है, इधर हो, हमको सुला दो, आगे परू क्या लिगए है, हम इधर खेरियत से पहुच गया, रास्ते में कोई तकलीफ नहीं हुई, तुम किसी बात का फिक्र नहीं करना, आप बहुत अच्छा है, अब इलिको, हमको इधर रहने का वास्ते बहुत अच्छा जगह मिल गया है, यहां हमको आर चीज का बहुत आराव है, तुम फिक्र मत करो, हम सब सामान लेकर आएगा, हुआ हाफिज, पकत, आजब खान वल बलिधाद खान, कुछ हमारा भी हग है तुमारे उपर, दो दिन से तुमारा चैक नहीं सुना, जरा पर्दे से निकल कर बाहर तो आव मेरी जान, कुछ नाच गाना हो जाए, खूब पर्दा है कि चिलमन से लगे बैठे हैं, साब छुपते भी नहीं, और सामने आते भी नहीं, मेरी जान, पठान से मत डरना, तुम हुकम दो, तो दो मिनिट में उसकी पठानी निकाल कर रख देंगे, हम भी शेर किछाती रखते हैं, आगया, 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 बचाओ, भाई जान, देखो, आजब खान को पर आट डालना इतना असान काम नहीं, तुम्हारे समझ में बात आया, समझ में आया बात, नहीं आया, पुम्हारे स terms जाना काम गानना, आगया, यफ जए रधते हैं, बश्री बात आया, आगया, जोन जा वीत्त, हैं घ्र theo भइको झाना को अली में हिर, लोगошे हैं, हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है कि यार नासिर मैं जब भी तुझे देखता हूं ना तो मेरे दिमाग में घपना होता है क्यों अरे जिगर अब वो जमाना गया जब माशुक के सामने आशिक का पैगां में महबत कासिद लेके जाया करते थे अब तो कोई भी लड़की बात करने का बुरा नहीं मानती अम्मा से भी नहीं कहती अरे मैं तो कहता हूं एक बार बेगम के सामने ठूटो तो सही कि तुम किया हो उसे तो यह भी पता नहीं होगा कि तुम उसके आशिके जारो शायद मगर क्या बात करो किस तरह करो मैं बताओ अब जब कभी भी वो तुझे सामने खड़ी नजर आ जाए ना तो उसके पास जाके रोना शुरू कर देना वो पुछे की बात क्या है तो फट से उसके कदमों पे गिर जाना तुम्हें तो यार हर वक्त दिल लगे सूचती है तो और क्या करूं यार यार नसिर तेरी किसमत बहुत जोरदार है क्या मतलब देखवारी आरी है बेगम तुम आगया गे रहो और मैं यहां इस दिवार के पिछे छुप जाता हूं जो चुम मैं बोल बोल बोल। बोल। नाचीज का सलाम आ मुभबत कबूल। धैतेने की बेगम एक नजर इधर भी हम भी आपकी राह में खड़े हैं कुछ हमसे भी बाते करते जाएए मैं तुम सब वो मैं मेरी आपकी तुम लोगों को हर वक मजाग सूचता है ना घर देखते हो ना बाहर मुझे परेशान करने के लिए हमेशा नए नए तरीके निकालते रहते हो कही कोई शराफत है तुम्हारे में या नहीं अब मैं क्या करूं गली में आना जाना बन कर दूं घर में बैठ जाओं आइंदा अगर मैंने तुम्हारी शकल देखी तो मेरा जूता होगा और तुम्हारा सर लेकिन मैं आप पहले बात करने का अंदास सिखो बतमेज बेहुदा लोग तेरी तौर सारा पैसा खत्म हो गया सामान नहीं खरीदा तुम्हारा एक एक पाई वापस करें कि खुदा मुसबब असबाब है और क्या लिखेगा बस ये के ये के मुस्कुराता रहो हसाता रहो हाहा और एक एक शेर यादा है जिन्दा रहेगा फिर मिलेगा फिर चमन में फूल खिलेगा हाफिज फकत अजब खान वल आदा बरस है आई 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 तुश्व लईए आप यहां इस वक्त मैंने मैंने सुना है उनका खत आया है उनका अच्छा अच्छा उसका वो जिया उस हराम आजब खान का खत है जिया आया है पढ़ लिए आप पढ़ दीजे ना मेरी नजर पर जोर पढ़ेगा मेरे दोस्त भाई अमान क्या कुछ लिखा है जी बहुत कुछ लिखा है बहुत कुछ लिखा है उसने नहीं सिर्फ मेरे लिए आपके लिए नहीं जी नहीं कुछ भी नहीं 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 मेरा मतलब है ये ये पहले सवे पर कुछ नहीं है दूसरे सवे पर तो आप ही का जिक्र है जी आप यहां बस आप ही आप है आप ही आप है पढ़ दीजिये न अगर जहमत नहों तो जी नहीं बिलकुल नहीं सुनिया आप अनारकली बेगम को मेरा प्यार प्यार जी प्यार दुनिया भर का प्यार और हां हां और उनसे कहना कि मैं बहुत जल्दी वापस आ रहा हूं और वो तयार रहे है शादी के जोड़े के बारे में क्या लिखा है शादी के जोड़े के बारे में हाँ शादी के जोड़े के बारे में लिखा है कि उनसे कहना कि मैंने जोड़े का ओर्डर दे दिया है ऐसा जोड़ा जिसके एक तरफ जांद होगा बस बस रहने दीजे मैं समझ गए अमान साहिब अगर आप उन्हें जवाब दें तो लिखेगा अंगुठिया भी वहीं से बना लें यहां तो सोने का काम कोई जानता ही नहीं है जी अच्छा जी मैं चलती हो बहुत बहुत शुक्रिया नमस्ते कि अच्छा पिसले लुट। बढब सिर्फ खां यु एडिय। लां जाना 180 morning सिल हो एलाइञ लाद करहा जाना सिल लाद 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 3 कि बामना जो, कर दो कि तुदेना है, अपटाइला कि बामना पुरिए लिफ जओारै जालो में हम खचति अज़ जराद क के तुदाद के वा दो कि तुदाने जड़ भी बामना। भूले बहके रहे जाने किसको भूले सब इसे तन आई होई होई रहे भूले बहके रहे जाने किसको भूले सब इसे तन आई जूटे है सारे सहारे कोई नहीं है किसी का किसी का अश्कों से भीगा हुआ है चेरा यहा है खुशी का खुशी का खुशी का फिर भी सपने देगे खर्मा संसो आई जाने किसको भूले सब इसे तन आई किसी का आई किसी का अबर्मा शीफी पतरती है ज्टेरे अरोद में पसाना पसाना पसाना, निटी बदलती है चेहरे, हर आदमी है पसाना, खुद जिन्दगी है शिकारी, खुद जिन्दगी है निशाना, निशाना, निशाना दामन, दामन उखे, आखों पीन आए, जाने किसको फुदे, सदियों से तनहाए हुआ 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 ये क्या है, पैसा किसको वस्ते है, तेरे वस्ते और बुल बुल जाने एक बात सुनू, हम पठान को अष्छाने कभी और रवाट कभी अखुआई निकाते, आज तुम्य बात कर दिया है ठीक है, आएंगे कभी ऐसा बात किया ना खुदा किसम ऐसा जापड मारेगा ना तुम्हारा कोपडी साथ दिन तक गुनता रहेगा उसके बाद उल्टा दिक गा समझा यह कहान एक जापड से शिरू हुए थिया जब खान और शाहिद जापड पर यह खतम हो जाएगी जो पैसा तुने मुझ पर खर्चा किया वो तेरा नहीं था ना तुम थीक बोलता है यह पैसा हमारा दोस्त अमान का है हमको उसने दिया था कुछ सामान खरीदने के वास्ते मगल वो सामान मैं जानते हूं दो रोस पहले तुने जो चिठी अपने दोस के नाम चाचा के हाथ लिखवाई थे ना वो चिठी चाचा ने मुझे पढ़कर सुना दिये अब जादा ही एकड़ी मत मार जेदने रख ले ने ना ने तो तो तेरा शिरीना वाला काम होग जाएगा येले पूरे 999 हैं नौसो निन्यानवी क्यो है इसलिए कि ये एक रुपया तुने अपनी पहले मुलाकात में मुझे दिया था इस पर तेरा कोई हक नहीं ये मेरी मैनत की कमाई है फिर भी ये रुपया मैं तुझे उधार दे देती हूं अगर तु वाकई पठान का आएगा नहीं अब छापड लगा नहीं अब छापड लगा नहीं बुलबुजान ये एक तपड भी अमदा रखते हैं जब ये मिलेगा ना तब सुर से लगा के जाएगा हुआ है नाथे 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 अमा यार तुम यहाँ बढ़ो और मैं तुम यहाँ तलाश करो चलो यार चलो तुम्हें एक तमाशा दिखा तब चलो बैठ यार तमाशा बाद में दिखाना पहले यह पूछने दे कि बात क्या है नासर आजकल आधा पागल क्यों दिखाई देता है नासर यह नहीं बताएगा यह बात मुझसे पूछ ले ना लेकिन फिर कभी मेरे वालिद के खतों में उनका बहुत जिक्र हुआ करता था अबा लिखते थे के अबदुलकरीम खा मेरे बहुत अच्छे दोस्तों से हैं तुम यहां आओगे तो तुम्हें उनसे जरूर मिलाओंगा अरे खड़ा खेल फरुक अबादी मेरे भाई दो टोब बात करो दन दनाते हो गुज जाओ उस बेगम के घर में सौगात लेके जाओ एक सुर्फ गुलाब के फूल की डाली हाथ पकड़के बाहर करदो उस अमान के बच्चे को और और कहो उस गुल्चडी से के मैं हूँ तुमारा पुराना आशिक नया नौदिन पुराना सौदिन लाजिम है दिल के साथ रहे पास बान अक्ल लेकिन कभी-कभी उसे तनहा भी छोड़ दे जी आप? जी मैं मैं भी यह सारी किताबें बढ़ चुकी हूँ Strange are the ways of life जी? अरे वो अंदर हससकर तरी मैं बूबा के साथ बात कर रहा है और तु बाइर ख़डा रहे कर रो रहा है अरे सच्चा आशिक होकर दूर के दीदार पे जिन्दा है सोचा क्या है? जा जा आंतर जा नहीं कोई मिलने आया है तो इस तरह से अंदर नहीं जाना चाहिए पत्तम इसी है ए परवर्दिगार सच्चे आशिक को उल्लू का पक्तान जो बना सामने की जाडियों में बैठकर इंतिजार करते है अगर कोई अंदर है तो बहर जरूर आएगा चल अरे राद भर इंतिजार करना पड़ा तो राद भर क्या मैं जिन्द की भर इंतिजार करूँगा चल अच्छी मुसीबत है एक तो दोस्ती निभाओ उपर से राद भर बत करूँ मेरी समझ में यह नियाद है कि तू मुझे यहाँ पर क्यों सवड़ा रहा है मैं तो जाता हूँ नहीं तू यही रहा है अरे लेकिन क्यों इसलिए कि अगर तूने बेकन पर छुटा इल्जाम लगाया है तो मैं तेरी कपर यहीं बनाऊगा और मेरे यार जो कुछ मैंने तुझे बताया वह बात सच निगली तो तो फिर मेरे दोस्त एक बाइदा कर कि तू मेरे कपर यहीं बनाएगा आउ आपकोबर आपकी जी आपका काफी वक्त लिया मैंने यापी का घर है जब जी चाहिए आजाएए शुक्रिया खुदा आफिर मुख्तार, मुख्तार मेरी बात तो सही निगली न अब जाओगे अंदर नहीं, अंदर नहीं तो क्या आमान के पीछे जाओगे नहीं, नहीं, नहीं मुख्तार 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 कर दो कर दो कर दो मैं... कर दो कर दो कर दो... हुआ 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 है हम अपना मुकद्मा पाजी के बाज ले जाएगे तो फिर मेरे दोस्त एक बादा का कि तुम मेरे कब्री यही मनाएगा मेरे कब्री यही मनाएगा बेगम पर जो इल्जाम तुम लगा रहे हो इसकी सजा मौत है इसलाम की रूप से जानी को संसार करने का हुकम है ये तो बात तुम्हें मालूम होनी चाहिए जिन्दगी लेना बहुत आसान है मगर जिन्दगी देना सिर्फ परवर्दिगार के हाथ में है मगर अपने दोसी मौत का ख्याल करके मेरा खून खौनने लगता है काजी साथ अब तक मैंने बहुत परदाश किया चाहे जैसी कसम लीजिए कर रात अमान को बेगम के घर में देखकर नासिर का दिल जिन्दगी से उचाट हो गया और उसने चीने पर मौत को तरजी दी अपनी जान अपने हाथों लेना भी शरीयत और इसलाम की नजर में गुना है मगर अब तो जो हो गया सो हो गया अल्ला उसे माफ करे बादी साहब क्या क्या अर्मान थी मेरे दिल में क्या कुछ सोच रका था मैंने वो मेरे बुड़ापे का साहरा था उसका सहरा देखने के अर्मान में तो जी रहता मैं अब अब मैं उस औरत को किस तरह माफ करूँ जो मेरे बेखे की मौत की जमेदार है काजी साहब मुगतार बेगम को हमारे पास लाओ यही है वो चुड़ेल जिसने मेरे दोस्ट की जान ली है यही है वो दो टके की आउरत जिसके सर पर नासिर का खून है यह बच्चलन है बदकिर्दार है खायर मदों से इसकी यारी है अरे इसकी आउरत को जिन्दा रहने का कोई याद नहीं मादा लो बपास मन कर हरामजादे शरीफ औरत पर जूटा इल्जाम लगाने से पहले एक नजर अपनी मा बेहन की तरफ तो देख लिया होता क्यों सच बात कहीं तो आग लग गई अरे एक तरफ तो नासिर के साथ मोहबत की पहेंगे बढ़ाती थी तो दूसी तरफ अमान को रात में अपने घर में बुलवा बुलवा के रख ली थी फूट ये जूट है मैं नासिर को नहीं जानती ना कभी उसे बात की है मैंने मैं कलाम पाक की कसम खाके करता हूँ भायो यही औरत नासिर की मौत का सबब थी नासिर इसे चाहता था इसका आशिकता अरे देखता क्या हो इसा बाड़ा लूट ले गुटे मुझ पर जुम कर रहे हैं इनसाफ करने के लिए हम मौझूद हैं मुझे इस तरह पघर कर लाए हैं ये लोग, जैसे मैंने सो खुन किये हैं तुम पर जो इल्जाम लगाया गया है, वो खुन के इल्जाम से भी कई दर्जे ज्यादा है लेकिन ये इल्दाम लगाया किसने, इन में इमानों ने, जो रात दिन मुझे तंग करने के नए तरीके ढूलते रहते हैं। तुमने आज तक इस बात की शिकायत क्यों नहीं की हमसे। अगर आप शिकाय सुनने के काबिल होते, तो इन बनवाशों को मेरे घर में भेज़ते। मुझे इस तरह सरे माधार जली इल्ला करते। हमने तुम पर कोई ज्याती नहीं की, सिर्फ बुलवाया है। और ये लोग, ये लोग उंडे नहीं, शरीफ लोग है। आप इन लोग को शरीफ कहते हैं। इसली तो मैं कहती हूँ, मुझे यहाँ इनसाफ नहीं मिलेगा। आप इन लोग के साथ मिले हुए है। लाहूल विलाहुए। और अपने गुनाहों पर परदा डालने के लिए, मुझ पर इल्जाम लगा रही हो। तीरी इस कुस्तागी से मुझे यकीन हो गया है। कि जो यह लोग कहते हैं वो ठीक कहते हैं। संग्सार कर दो इसे। कर बां दो आपनादियों! कर दो अ लोग स्रव को अुणक्ना परोटको न वो मłyग को असे अन लोग shop कर सबू़ करुप अकपनादम कर लोग संगीiben कर दीरूश चौपक तरें जरी करें कि दो अज़रा वीड है! कि अफार 29 अफार अफ़े आप कर दो फार इनसाफ के राह में दखल देने वाला बराबर का कुनदार होता है खाजी सहिब अपना फैसले पे दोबार घौड कर लो इनसाफ कभी एक तरफा ने होते हैं मुख्तार ने कुरान पाक के गश्म उठाई है कोई भी मुसल्मान इतनी बड़ी गश्म खाकर जूट नहीं बोल सकता मुख्तार ने कुराई श्रीप पर आत रख के गश्म काया क्या इस लड़की से गश्म लिया थे तुमने अधर ये कुरान पाक पर आत रख के बोल दे के इस अब जूट है तो क्या तुम्हारा इंसाफ इसका बेज़ती पे शर्म और हया का चादर डाल सकेगा खुदा के कलाम उठाने का हक सिर्फ उसको है जो इल्जाम लगाता है चब अब दो काजिस सेब बेगम के सामने पुरान पाक लाया जाए हरकिस नहीं एक जानी के हाथ में खुदा का कलाम नहीं रखा जा सकता खामश रहो họcतार खुदा का कलाम तुम्हारी शारूं का पावन नहीं बल्के हम सब उसके हुकम के खुलाम है तुम्हारे गाउं के लोग पुरानी रिवायतों के अभी इतने खायल है इसलाम में जाने की यही सजा है इसलाम में सच और जूट का इस्तिलाफ करने के लिए भी तो कुछ उसूल है यहां के लोग इतने पढ़े लिखे नहीं आप यहां से जाहिए शायद ना हूं किम जब तक तुम बिल्कुल ठीक नहीं हो जाओगी मैं यहां से नहीं जाओगा चाहे तुम्हारे गाउं के लोग मुझे ही पत्थर मार मार के क्यों ना मारते जानी जूट जूटे थे जो आई ने सची लगनी लगती मार कृ मुझे हा यु क hasnे जाओए मुझे हा यहां से जाने क्यों हुआ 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 है हुआ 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 है थम जाने रहने वेगाने तुम जुमले जाने वफा ये रात दिन त्यारे लगने लगे तुम जुमले हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु तुम्से ही जाने जाए ये दुनिया हसी है तुम्से ही जाने जाए ये दुनिया हसी है तुम्से ही जाने जाए ये दुनिया हसी है तुम्से हो हमारे हमको यकी है ये उल्फत नहीं है तो कुछ भी नहीं है तुम्से ही जाने जूठे थे जो बाई अजाने राहूनी बेगाने तू अपने लगने लगे आपने लगने लगे हमारा गाओ का अजीज भाई लोग हमारा बात सुनो हम जो बोलता है सुनो कान कोल के सुनो उदर मत देखो लुका पटा इदर देखो आज़े का बीमारी कोलेरा और इस गाओं में जुरूर पहलेगा सरकार के तरफ से एक डागदर आएगा वो तुम लोग को इस बीमारी से बचने के लिए ठीका लगाएगा वैसे यह टीका हमारे दोस्तमान भी लगा सकते है वो भी डागदर है तुम यहां खड़ी क्या कर रही है चल आप घर चलिए मैं अभी टीका लगवा कर रहा है पड़ी आई टीका लगवाने वाली याद है इछले साल जब मैंने टीका लगवाया था तो तीन दिन तक बिस् में बोलने वाली स्ट्सकोप थर्मोमेटर पीपी गेज सिरिंजर इसको तुम अच्छी तरह देख लो फिर से गौर से देख लो सबसक्तर कुछ बूल गया यहांद आजाए क्योंकि यह सब सामान जो है ना यहां को इस तीन टाउं के गाव में मिलेगा नहीं इसके लिए त म्र्जापूर तो नहीं जाना पड़े गया?rict verstehen, मुझा खांवाल इन मिला, New поставา ना पी तर्भूज तुम बात बात पे हमको म्र्जापूर का तना देते हैं, तना देते हैं तो देखो, हम बहुत उश्यार हैं, हम ऐसा उश्यारी मत करना है, समझा न, यह हमको मिर्जापूर में भी नहीं मिलेगा यह इतना सब लाने के लिए, हमको आलमपूर जाना पड़ेगा आलमपूर? आलमपूर दक्तर साब आलमपुर मॉक्तर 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 सब्किको जागा, मॉक्तर फिक्र मत करो मुना, मिरा बच्चा दॉक्तार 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 मैंने आपको हमेशा तकलीफ दी तो मिनको ठीक हो जाओगे पेरा दूस्त है ना नासर वाकेल होगा वोपर आकेल होगा मरना ये उमर में कोई मरने की अल्ला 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 क्या रखज्चा झाल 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 लीजे हो यह अंगूठी आप अपने हाथ से मेरी उंगली में पेनाईए यह मैंने इसी दिन के लिए रखी थी अब तुम जाने वाले हैं तुम इस पूरा गाउं के अंदर एक अलग मजब का वरत हैं हम क्या करेगा तुम को आग क्या वाले करेगा खाग क्या proving क्या क्या करेगा सुफर धोन पर हो यह दोन पर आत्मा तो अपनी मंजल पर पहुपं जाएगी झाल झाल जानली भूले झोले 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 जितना पैसा था वो सब तबा क्या काम के लोगों के इलाज में खर्च हो गया अब तो यहां काम करने वालें को भी तंखा नहीं दे सकता सोचता हूँ शहर वापस चला जाओं यहां से जाने के इजादत देने का मुझे क्या हक है तुम चल सकोगे मेरे से तुम ले जा सकोगे पहले अपने आप से पूछ लो कहीं मुझे भूले हुए खाप की तरह रास्ते में दफ्न मत कर देना लेगो मुझे जाना ही होगा तुम नहीं जा सकता है यार अभी तक तो खजाने का नाम और निशान का पता ने चले और ना पता चलेगा खजाना हो तो पता चले क्या मतलब खजाना हो तो और यार तुम कैसे बोल सकता है कि खजाना नहीं है उदर नहीं है नहीं है नहीं है नहीं है नहीं है नहीं है और नकभी था इसका मतलब है जो इदर हम लोग सब लोग मेनत करता है उसको कोई मतलब ने निकलता है जो आर इंसान दिन रात अपना खून पसीना बाता है उसके कोई मकसद नहीं है जब तो खजाना नहीं है तो इत्ता बड़ा तमाशा करने है क्या जूरोते तुमको जदे को अमान अगर तुम्हारा हिम्मत तूट गया हमको साफ साफ बोल दो कि आव जब कान हम तक गये तुम रोना बंद कर दो नहीं खुदा कसम हम भी रो पड़ेगा और हम रोएगा तो अच्छा नहीं लगेगा रोना बंद कर दो या, आदमी क्या सोचता है और क्या हो जाता है पिसमत के पंजे में जिन्दगी बेबस परिंदे की तरह फर्पराती रहती है और वैसे भी ये जिन्दगी है क्या जिन्दगी कहते हैं जिसको दिल रुबा माशूख है ये कभी भूलों की डाली, ये कभी बंदूख है हसना रोना मेरे प्यारे है जिन्दगी तेरे दो मजारे इन दालों ही से रोशन पैदहां का बादुकं जाने मन, जाने मन, जाने मन, आसरा को भाविशं भूप में साया न दे जो पिर वो बेकार है आदमी वो है जिसे हर आदमी से प्यार है मेरी तेरी प्यार जोड़त प्यार तुदा है प्यार इबादत प्यार वच्पन की हसी नफ्रत जवानी का प्रफन जान मन जान मन जान मन आसरा प्रफशन वक्त है तेरान मेरा वक्त का अपना चलन हर जवानी लेके आती है दुड़ा का जान झाल मुश्न प्यार तेरान कि अब दो कि अब खिर दो हम आप अब आप माँआ आप अब आप अबन आप आप अबन आप अबन आप कर दो, कर दो, कर दो! कर दो, न उन उगो कर देख लो, कि लिए! झाल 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 झाल! गोब गोज़ बोजब खुड़ खुड़ भॉड़ हुआता कर दोगी को जब हुआता जारी के पारी बना आलाता हुआता आलाताग तक जब ही अभ रप ड़गूभा यहीज़ धुड़ पीवाना। प्राफ भुड़ा दो कर दोड़ा दोड़ार है अगो, चपकत पर झाते अगादो लगादो हमासाता हुई sytu отправrite हुई Βहादो तादो झाल! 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि दिन्दगी अजीद है तो खदाना हमारे हवाले कर दो कर दो रहस्ट कि नregो limits, से खले औराम के लिए, से संफे ही बांज, से ठान रोच्ट करें, कि रीम् झाम के विए, आले देगा है, कि अर भूँ झाता ुझ तो ङुझ अजर अज़ाए है ुझ अज़ ताइ ुझ जब तो ुझ अज़ाए है ुझ जिये रो ुझ जब तो हो रखन्हार उट कर दो भॉगर थार दो कर दो तो हुआ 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 है नुम्साफा अमसार है बहुते हैं । व कुषू गुष्य पराहए और उसुम्साब होना क्या मैंनकी तोम्साब्ड मान Sister प्रिख, क्या तुम क्या समझोगे है आम तो कुछ नहीं समझ सकते है तुम्हारा बाप ने तुमको जबान चलाना सिखा दिये ये बेजा चलाना सिखा दिये लेकिन आथ पहर चलाना नहीं सिखा है तुमको ना मरद बना दिये क्या गहां? बोले तुमकु ना मर्द मैं, ना मर्द मुझे हाथ चलाना नहीं आता मुझे हाथ किल तुमकु ना सतुमकु किल जाए किल किल कोज isn't लुमक्यू विर्ष二 कรव다 ale फ झस झाल कर अजय कर दो, झाल कर लो झाल कर वर चाल कर लोगा जो जाल कर झाल कर फाल तो बडऱ्दां भु़ ऑट कर दो, बड़ाद को आज सो आज झा हना कितना कुछ ख 나오ны चैनल के बाद क्या मिला फार चीनल के टिंग से लगवें आप के लंग बहूंगा तुम अपने शूरतेते तुभा रचल अपने सूरत तुम आपनी शूरते तुमी रहाते तो तुम मकी की पाई तुम मरद लगता था अब अभी तुम मरद लगता हैं मरद है अभी देख लिए तो चुक लिए तो वे ख़जाने का बराबर एक चुक लिए तुम इसके साथ शादी बनाएगा उसको पाँच साथ 20 25 40 बच्चा देगा तुम को आम जैसा एक दोस्त बिल गए तुम्हारे जैसा दोस्त हो तो बीस 25 दुश्मनों की भी जरूरत नहीं है खान जाने मन जाने मन आसरा हो पादिशन जाने मन जाने मन